दोस्तों, लोन से फंसे हुए सभी Defaulters को RBI आप खुद से निकालेगा सभी को। सभी को यह सब जो परेशानियाँ आप लोगों को झेलना पड़ रहा है, जो भी आप लोग डिफॉल्टर हो, सभी को मैं बोल रहा हूँ, RBI खुद से अब जो है आप लोगों को इस जो भी प्रॉब्लम है उससे निकाल लेगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुन रहे हो। आप लोगों को आज इस वीडियो में कुछ ऐसा ही इंफॉर्मेशन देने वाला हूं कि आखिर ऐसा क्या जो है RBI बोला है जिसकी वजह से आप लोग जो भी फंसे हुए लोन से, लोन में फंसे हुए हो, उससे आप लोग निकल सकते हो। जो भी परेशानी आप लोगों को झेलना पड़ रहा है वो परेशानी आप लोगों को झेलना नहीं पड़ेगा। वीडियो पूरा एंड तक वॉच करें बिना स्किप किए, तभी आप लोगों को सही तरीके से जानकारी मिलेगा। अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो, तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर RBI Defaulters को ये जो भी प्रॉब्लम आप लोग फेस कर रहे हो, जो भी Defaulters वीडियोस देख रहे हो, RBI खुद से जो है बोला है कि यहाँ पर आप लोगों आप लोगों को इससे निकाल ले, निकाल देगा। ठीक है, जो भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो उससे निकाल देगा। अब वो निकलेगा कैसे, आप लोग निकलोगे कैसे, वो निकालेगा कैसे RBI? यहाँ पर आप लोगों को कुछ गाइडलाइंस आप लोगों को देने वाला हूं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ RBI आप लोगों के साथ है। ठीक है, चाहे यहाँ पर इनडायरेक्टली बोले डायरेक्टली बोले, लेकिन बात यही है घूम फिर के आ रहा है कि भाई RBI ने ये बोला है आप लोगों के लिए। अब वो चीज क्या है, मानो कि आप लोग लोन लेते हो, डिफॉल्ट कर जाते हो, ये जो गाइडलाइंस है ये क्यों निकालते हैं RBI, इसके पीछे भी बहुत बड़ा रीजन है। क्योंकि RBI को पता है अगर मैं गाइडलाइंस नहीं निकालूंगा, ये जो कंपनी वाले हैं, लोन कंपनी वाले हैं, बैंक है, ये कस्टमर को जीना जीने नहीं देगा, जिंदा जला देगा। मैं आप लोगों को बोल रहा हूं एकदम जो है बर्बाद कर देगा अगर वो जो है गाइडलाइंस निकालेगा नहीं। यहां पर गाइडलाइंस है लेकिन मानता नहीं है, वो अलग बात है, लेकिन है तो मतलब क्या है, लॉ है। ऐसा नहीं कि कोई भी लॉ नहीं उसमें मनमानी कर रहा है भाई, कोई इसमें रोक टोक करने वाला नहीं है, रोक टोक करने वाला भी है, गाइडलाइंस भी है, मतलब लॉ है। तो यहां पर आप लोगों को समझना है कि लॉ अगर है तो यहां पर अगर कोई भी क्राइम कर रहा है, मतलब उस लॉ को फॉलो नहीं कर रहा है, मतलब वो लोग क्राइम कर रहे हैं यहां पर, और सच में ही वो लोग क्राइम कर रहे हैं। यहां पर आप लोगों को जो है देखने को मिलता है, आप लोग लोन लेते हो, डिफॉल्ट कर जाते हो, डिफॉल्ट करना क्राइम नहीं है, RBI वो बोलता है, और वो कानूनी में का, मतलब वो जो कानूनी प्रावधान है उसमें भी लिखा होता है कि भाई डिफॉल्ट करना क्राइम नहीं है, वो सिविल मैटर में पड़ता है, वो कोई क्रिमिनल केस नहीं होता। ठीक है, तो यहां पर RBI ने कुछ गाइडलाइंस निकाला है। अब वो गाइडलाइंस क्या है, अगर आप डिफॉल्ट करते हो, अगर आप पेमेंट नहीं कर पा रहे हो, एजेंट आपको परेशान कर रहे हैं, बार बार फोन करके गाली गलौज कर रहे हैं, RBI खुद बोला है कि भाई फोन मत उठाओ। अब वो आप लोगों को इस तरीके से गाइडलाइंस में निकाला नहीं है कि गाइडलाइंस में लिखा है कि आप फोन मत उठाओ। अगर मानो आप लोग RBI के टोल फ्री नंबर पे अगर फोन करते हो, वहां पर RBI के ही एजेंट बैठा हुआ है, उनको अगर बोलोगे इस तरीके का परेशान कर रहे हैं, फोन कर रहे हैं, जीना हराम कर दिया मेरा, तो वो खुद से बोलेगा कि आप जो है फोन मत उठाओ, जब पैसा होगा पेमेंट कर दो। मैं यहां पर बोलता हूं ना, सेम चीजें वहां पर भी बोला जाता है, क्योंकि पता है कि आज के टाइम में क्या कर रही कंपनी वाले, मनमानी शुरू कर दिया है। यहां पर कोई भी किसी का बात सुनता नहीं है, खुद का ही बात सुनता है, खुद का ही जो है दिमाग लगाते हैं वहां पर। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस है, पहला गाइडलाइंस आप लोगों को बता दिया। अब यहाँ पर दूसरा गाइडलाइंस, फोन में जाके आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है हैक करना, जो कि एक बहुत बड़ा क्राइम कर रहे हैं, इलीगल, इलीगल वे में वो लोग काम कर रहे हैं, जो कि कर नहीं सकता। फोन हैक करना क्राइम है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के अकॉर्डिंग ये एक क्राइम है। अगर ये क्राइम करता है इलेक्ट्रॉनिक जो है डिवाइस हैक करना, तो वो उन लोगों को तीन साल तक का जो है जेल हो सकता है और साथ ही साथ जो है कंपनसेशन या फिर फाइन भी लग सकता है। तो ये आप लोग समझो चीज को सही, सही तरीके से, प्रावधान है ये, ठीक है। कॉन्टैक्ट लिस्ट पे जाके गंदा गाली देना, ठीक है। अब कॉन्टैक्ट लिस्ट का क्या दोष है, आपने लोन लिया है, कॉन्टैक्ट लिस्ट को फोन करके परेशान करना, ये जो भी है खराब चीज है। साथ ही साथ जो है आपके नाम में जो है खराब जो है रेपुटेशन कर रहा है, जो कि वो कर नहीं सकता। आप वहां पर उल्टा केस कर सकते हो, मानहानि का केस भी कर सकते हो, क्योंकि वो आपका रेपुटेशन खराब कर रहे हैं। यहाँ पर फेक जो भी चीजें हो वहां पर बोल रहे हैं, आपका प्राइवेसी वहां पर रखा, रखने वाला था कि भाई मेरे जो भी मेरा इंफॉर्मेशन है वो प्राइवेसी में रहने वाला है, वो एक कॉन्फिडेंशियल जो है फाइल होने वाला है, वो जो भी इंफॉर्मेशन है वो कॉन्फिडेंशियल है, किसी को बोला नहीं जा सकता। लेकिन अब ये फोन करके सबको जो है बोलने लग गया है, काहे का कॉन्फिडेंशियल। अगर आप लोगों को बोला जा रहा है कि आप जो है वहां पर साइन किया था, यहाँ पर जो भी है लोन का एग्रीमेंट साइन किया था, और आपने जो है ये, अ, जो भी आपका गाइडलाइंस वहां पर लोन से एग्रीमेंट में ये भी लिखा था आप पेमेंट नहीं करोगे तो आपके साथ ये होगा वो होगा, मतलब वहां पर मेंशन किया होता है कि डिफॉल्ट करने पर ये कर जाएगा वो हो जाएगा, नहीं करोगे तो हम लीगल एक्शन लेंगे। लेकिन ये लोग क्या कर रहे हैं कि आपके साथ जो है गलत कर रहे हैं, वो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट पे गाली गलौज कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर लोन एग्रीमेंट में ये भी लिखा होता है कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट होगा, आपका जो भी इंफॉर्मेशन होगा वो कॉन्फिडेंशियल रहेगा। आप लोग देखे होंगे कॉन्फिडेंशियल रहेगा, क्योंकि आप लोगों का इंफॉर्मेशन किसी के साथ शेयर कर ही नहीं सकता कोई भी कंपनी, ये रूल्स के खिलाफ है। लेकिन फिर भी ये लोग करते हैं क्योंकि उनको पैसे की जरूरत है, वो पैसा मांग रहे हैं भाई। आप लोग पैसा लेके पै-, बैठे हुए हैं, पैसा नहीं दे रहे और वो लोग जो है पैसा लेने के लिए कुछ भी कर रहे हैं। एजेंट के ऊपर भी गाइडलाइंस है, अगर एजेंट आता है तो पहले फोन करना पड़ेगा, नहीं करता है डायरेक्टली आपके घर पे आ जाता है, आईडी कार्ड नहीं है, डीआरए सर्टिफिकेट नहीं है, ऑथराइजेशन लेटर नहीं है, तो यहाँ पर आप लोग उनके ऊपर एक्शन ले सकते हो, आप खुद से भी ले सकते हो, आप कानूनी हेल्प ले सकते हो, नहीं करता है तो कोर्ट में जाके केस कर दो। यहाँ पर आप ही लोगों का साथ देगा कोई भी कंपनी का जो भी लोग है, अगर आप वहां पर वो लोग डराने का आ रहे हैं, लेकिन वो डरा किस तरीके से रहे, इलीगल वे में। इलीगल वे में डरा नहीं सकता। RBI का गाइडलाइंस है कि भाई पैसा मांगो लेकिन सही तरीके से मांगो, ऐसा नहीं कि भाई पैसा मांगने के चक्कर में किसी को नुकसान पहुंचाओ, नहीं कर सकता। अब ये नुकसान ही है ना, नुकसान किस तरीके का नुकसान है, आप लोगों का मेंटल हैरेसमेंट कर रहा है, आप लोगों का रेपुटेशन खराब कर रहा है, इज्जत खराब कर रहे हैं आपका। तो ये जो है एक बहुत ही खराब चीज है। RBI के गाइडलाइंस है यहाँ पर। अब RBI के यहाँ पर गाइडलाइंस बहुत सारे हैं, आप लोगों को वीडियो में पता चल जाएगा, और, और भी वीडियोस है आप लोग चैनल में अगर जा, जाके देखते हो तो आप लोगों को मिल जाएगा जो भी गाइडलाइंस है। लेकिन यहाँ पर गाइडलाइंस है अगर, मतलब क्या है, वहां पर आप लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं फुल, RBI की तरफ से सपोर्ट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें भी होता है जिसकी वजह से दोनों को बैलेंस करने के चल-, मतलब बैलेंस करके चलना पड़ता है।
RBI को देखना पड़ता है एनबीएफसी बैंक्स को भी और बोरोवर्स को भी। बोरोवर नहीं रहेगा तो बैंक नहीं चलेगा, बैंक नहीं चलेगा तो बोरोवर्स का कैसे चलेगा, ठीक है। दोनों में जो है बैलेंस रखना पड़ेगा। अब सिर्फ आप ही लोगों का बात सुनेगा, बैंक का नहीं सुनेगा, या फिर बैंक का सुनेगा आपका नहीं सुनेगा, तो यहाँ पर बैलेंस नहीं बना रहेगा। वो लोन ले रहा है, अब लोन लेने के लिए अगर आप ही लोग नहीं रहोगे तो लोन देगा किसको और पैसा मतलब इनकम भी कैसे करेगा। पैसा कमाने के लिए दोनों का जो है यहाँ पर मेल, मिला जुला होना चाहिए, ठीक है। बैंक्स और एनबीएफसी को भी यहाँ पर लोन देना पड़ेगा और आप लोगों को लोन भी लेना पड़ेगा, तभी जो है दोनों तरीके से जो है वो चलने वाला है। और RBI को ये पता है कि मैं अगर डायरेक्टली कस्टमर का सब कुछ सुन लेता हूं और धड़ाधड़ सबको बैन कर देने लगता हूं, यहां पर जो भी है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में गड़बड़ हो सकता है और जो भी है वो मार्केट जो है थोड़ा टोटली जो है गिर जाएगा, अचानक से गिर जाएगा। इसलिए जो भी है आप लोगों को सपोर्ट भी करता है, साथ ही साथ उन लोगों को वार्न करने के बाद भी वो उन लोगों को भी सपोर्ट करता है। मतलब दोनों को बैलेंस करके चलना पड़ता है। और आप लोगों को डरना यहाँ पर नहीं है, आप लोगों के साथ भी RBI है, ऐसा नहीं कि नहीं है। आप लोगों को ये एक साइन दे रहा है, आप खुद से उन, उनसे लड़ो, खुद से लड़ो, क्योंकि आप लोगों को गाइडलाइंस मैंने दे दिया है। अब मानो वो गाइडलाइंस फॉलो नहीं करता है तो आप खुद से उनके साथ जो है आप लड़ सकते हो, चाहे कुछ भी हो जाए, जैसे तैसे करके आप लोग लड़ सकते हो, गाली गलौज कर सकते हो, वो अपने तौर तरीके से कर सकते हो, ठीक है। आप लोगों को खुला छूट दे के रखा हुआ है, आप लोग डरना नहीं है ये सब चीजों से, डरना है उन लोगों को, क्योंकि वो एक रजिस्टर्ड कंपनी है। अगर उनका बैंड बच जाता है तो वो कभी भी लोन नहीं दे पाएगा किसी को और पैसा वापस भी नहीं ले पाएगा। एक बार लाइसेंस अगर कैंसिल हो जाता है मतलब वो RBI से निकल चुका, अब निकल गया मतलब वो फर्जी हो चुका, फर्जी अगर हो गया है तो पेमेंट करना नहीं है, नहीं है मतलब नहीं है, पेमेंट करूंगा ही नहीं। बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आप लोगों को सही तरीके का जानकारी मिला होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए चलते रहो, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।